दौसा के बांदिकूई में SDM रह चुकी पिंकी मीडा को जेल से जमानत मिल गई है 10 दिन के लिए जेल से बाहर आने वाले पिंकी मीडा अब अपनी शादी रचाने वाली हैं वो भी एक जजज के साथ शादी के चार दिन बाद पिंकी मीडा को फिर से जेल वापस जाना पड़ेगा सड़क बनाने वाली एक कमपनी से 10 लाख रुपए की रिश्वत लेने की आरोपी तदकाली ने सडियम पिंकी को राजस्थान हाई कोट ने सशर्थ जमानत दे दी है एक महिने से पिंकी मीडा जेल में ही बन थी 16 फरवरी को पिंकी की शादी है और शादी के बाद 21 फरवरी को पिंकी फिर से जेल में शिफ्ट कर दी जाएंगी रिश्वत लेने की आरोपी पिंकी मीडा को बुधवार रात को ही जेल से रिहा किया गया है पिंकी को महिला जेल के गेट के बजाए सेंटरल जेल के में गेट से बाहर निकाला गया उनके परिवार के लोग उन्हें लेने भी आये थे जेल से आने के बाद पिंकी मीडा जैपुर से अपने गाउं चौमू के चित्वारी के लिए रवाना हो गई यानि पिंकी मीडा को अब अपनी शादी के चार दिन बाद ही सरेंडर करना होगा इससे पहले भी पिंकी ने निचली अदालत में जमानत की अरजी लगाई थी लेकिन वो अरजी नामन्जूर हो गई थी आपको बता दें कि 13 जनवरी को ACB ने हाईवे बनाने वाली एक कमपनी से 5 लाग की रिश्वत लेने के आरोप में दौसा के SDM पुषकर मित्तल और बांदी कुई की SDM पिंकी मीडा को 10 लाग की रिश्वत लेने की शिकायत पर गिरफतार किया था आरोप है कि दोनों SDM ने भारतमाला परियोजना कमपनी के अधिकारियों से रिश्वत मांगी थी जेल से बाहर आकर पिंकी अपने हाथ तो पीले कर लेंगी लेकिन उनकी ये खुशी महस चार दिनों की होगी उसके बाद फिर से पिंकी सलाखों के पीछ जाने वाली है